नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम SRIKANT KUMAR, आप देख रहे हैं A2Z Process। आज हम बात करने वाले इस वीडियो में दोस्तों, अगर आपका Ayushman Bharat योजना का लिस्ट में नाम नहीं है तो आप कैसे Ayushman Bharat योजना में नाम जुड़वा सकते हैं और फिर आप कैसे बनवा सकते हैं। और दोस्तों, अगर आपका आयुष्मान कार्ड में नाम है और आपके फैमिली में किसी भी परिवार का छूटा हुआ है तो उसका आप कैसे आयुष्मान कार्ड को बनवा सकते हैं। और दोस्तों, Ayushman Bharat योजना का लिस्ट में अपना नाम कैसे चेक कर सकते हैं कि मेरा नाम है या नहीं, ये सारा कुछ इस वीडियो में मैं आपको लाइव प्रूफ के साथ दिखाने वाला हूं। और हम इस वीडियो में Ayushman Bharat योजना का अधिकारी से मैंने बात किया, उसका लाइव रिकॉर्डिंग इस वीडियो में आपको सुनाने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे चैनल पर नए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को भी प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले मैं यहाँ पर चेक कर लेते हैं कि मेरा भारत आयुष्मान का लिस्ट में नाम है या नहीं। और दोस्तों, फिर हम आपको बतलाने वाला हूं कि लिस्ट में अगर आपका नाम नहीं है तो आप कैसे ऐड करवा सकते हैं, और फिर अगर आपका नाम है आपके फैमिली का नहीं है तो फिर आप उसे कैसे ऐड कर सकते हैं। तो ये सारा कुछ इस वीडियो में पूरा डिटेल्स में आपको हम यहाँ पे लाइव प्रूफ के साथ दिखाने वाला हूं और बतलाने वाला हूं। तो दोस्तों चलिए सबसे पहले हम यहाँ पे चेक कर लेते हैं कि मेरा Ayushman Bharat योजना का लिस्ट में नाम है या नहीं। तो दोस्तों चेक करने के लिए सबसे पहले अपना किसी एक ब्राउजर को ओपन कर लेना है और ब्राउजर में आपको टाइप करना है PMJAY। उसके बाद सर्च के बटन पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद सबसे ऊपर में जो लिंक दिख रहा है PMJAY, इस लिंक पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहां पर देखिए PMJAY का ऑफिशियल वेबसाइट इस प्रकार से यहां पे ओपन हो जाता है। और दोस्तों अगर आप मोबाइल से चेक कर रहे हैं तो सबसे पहले थ्री डॉट के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा डेस्कटॉप साइट, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों इस प्रकार का इंटरफेस आपको देखने के लिए आपको मिल जाएगा। और दोस्तों एक ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाएगा थ्री लाइन का ऑप्शन, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों ये साइड आपको आना है और यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा पोर्टल्स और यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा आयुष्मान मित्रा। आयुष्मान मित्रा पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों इस प्रकार पेज यहाँ पे ओपन हो जाता है। सबसे पहले आपको इस प्रकार से नीचे आना है। नीचे आने के बाद दोस्तों एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा क्लिक here, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों इस प्रकार का पेज यहाँ पे ओपन हो जाता है। सबसे पहले इस बॉक्स में अपना मोबाइल नंबर को टाइप कर देना है और उसके बाद गेट ओटीपी के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है।
और इस बॉक्स में सबसे पहले ओटीपी को टाइप कर देना है और इस कैप्चा कोड को इस बॉक्स में टाइप कर देना है और उसके बाद लॉगिन के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों इस प्रकार का एक पेज यहाँ पे ओपन हो जाता है। दोस्तों सबसे पहले जो कि इस बॉक्स में अपना स्टेट का नाम को सिलेक्ट कर लेना है और इस बॉक्स में डिस्ट्रिक्ट का नाम को सिलेक्ट कर लेना है और इस बॉक्स में आपको सिलेक्ट करना हो कि ब्लॉक लेवल से आप यहाँ पे डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ से आपको सिलेक्ट कर लेना है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ से अपना ब्लॉक के नेम यानी प्रखंड का नाम को सिलेक्ट कर लेना है और इस बॉक्स में अपना विलेज का नाम को सिलेक्ट कर लेना है और उसके बाद सर्च के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको पीडीएफ देखने के लिए आपको मिल जाएगा, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए पीडीएफ जो कि यहाँ पे डाउनलोड होगी, जितना कभी नाम जो होगा इस प्रकार से आपको यहाँ पे देखने के लिए आपको मिल जाएगा। और दोस्तों इस लिस्ट में अपना नाम चेक करने के लिए दोस्तों सबसे पहले जो कि सर्च बॉक्स में आपको टाइप करना है, जो भी आपको नाम नाम होगा उस नाम को इस बॉक्स में टाइप करना होगा। जैसे यहाँ पे हम देखिए टाइप कर रहा हूं इस प्रकार से, यहाँ देखिए जैसे हम यहाँ पे नाम टाइप किए तो दोस्तों यहाँ पे देखिए इस प्रकार से हाईलाइट जो है कि इस प्रकार से यहाँ पे हो जाता है। दोस्तों अगर आपका नाम जो है कि इस प्रकार से आपका जैसे नाम टाइप कीजिएगा तो इस प्रकार से हाईलाइट यहाँ पर देखने के लिए आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों इस प्रकार से आप अपना नाम को चेक कर सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं कि इस लिस्ट में अगर आपका नाम नहीं है तो आप कैसे ऐड करवा सकते हैं। और दोस्तों इस वीडियो में फिर हम आपको बतलाने वाला हूं कि अगर इस लिस्ट में आपका नाम है और आपके फैमिली का नहीं है तो फिर उसे आप कैसे ऐड करवा सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ मैं आपको लाइव रिकॉर्डिंग यहाँ पे सुनाने वाला हूँ, जो हम मैंने यहाँ पे Ayushman Bharat योजना का अधिकारी से जो भी मैंने यहाँ पे बात किया उसका लाइव रिकॉर्डिंग यहाँ पे मैं आपको सुनाने वाला हूँ।
Welcome to Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana. Ayushman Bharat प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना में आपका स्वागत है।
मेरा Ayushman Bharat कार्ड में नाम है और मेरा फैमिली का नाम नहीं है, उसे हम कैसे ऐड कर सकते हैं?
जी निश्चिंत ही आपकी पूरी सहायता की जाएगी। क्या मैं आपका शुभ नाम जान सकता हूँ?
SRIKANT KUMAR।
SRIKANT KUMAR।
जी।
तो श्रीकांत जी आप बिहार के रहने वाले हैं।
जी जी।
श्रीकांत जी जानना चाहूँगा आपने कैसे चेक किया था कि आपका नाम सूची में है या नहीं?
वो हम सीएससी केंद्र में जाकर चेक किए थे और इसका लिस्ट जो डाउनलोड होता है लिस्ट डाउनलोड भी करके हम उसमें नाम अपना चेक किए हैं। और जब मैरिड जब मेरा हुआ उसका फिर हम वाइफ को हम किस प्रकार से जोड़ सकते हैं, ये कहने का मतलब है सर।
ओके आपका नाम है वाइफ का नाम नहीं है आपकी।
हाँ जी जी जी। मेरा वाइफ का हाँ जी।
वाइफ आप आपके बच्चे भी हैं?
जी।
जी तो आपकी वाइफ आपकी शादी कब हुई थी?
दो साल पहले।
दो साल पहले।
जी।
तो निश्चिंत रहिए आपकी वाइफ को ऐड कर दिया जाएगा। ऐड कराने के लिए आपको नियर बाय सरकारी अस्पताल में जाना होगा या प्राइवेट इंपैनल हॉस्पिटल में जाना होगा।
कहाँ सर?
सरकारी अस्पताल है, प्राइवेट इम्पैनल्ड हॉस्पिटल।
अच्छा अच्छा, तो वहाँ मतलब जाकर क्या करना होगा हमें?
वहाँ पे जाके आपको प्रधानमंत्री आरोग्य मित्रा से मिलना होगा, अपना वाइफ का आधार कार्ड, राशन कार्ड और मैरिज सर्टिफिकेट लेके जाना होगा आपको।
अगर मैरिज सर्टिफिकेट नहीं है तो फिर उसके जगह पर
वो ब, वो बनवाना होगा आपको।
वो बनवाना होगा।
हाँ जी।
ओ यानी मैरिज सर्टिफिकेट और उसके बाद राशन कार्ड और आधार कार्ड।
हाँ जी, और बच्चे के लिए ब, बच्चों के लिए बर्थ सर्टिफिकेट लेके जाना होगा।
ये अच्छा अच्छा, तो फिर उसमें ऐड हो सकता है।
तो हाँ जी, तो उसमें आपकी आपकी वाइफ मैरिज सर्टिफिकेट से आपकी वाइफ को और बर्थ सर्टिफिकेट से आपके बच्चों को ऐड कराया जाएगा।
जी जी। जी जी। अच्छा, मैरिज सर्टिफिकेट की जगह और कुछ और अलग लगा सकते हैं कि नहीं है?
जी। नहीं नहीं, मैरिज सर्टिफिकेट ही चाहिए होगा, रिलेशनशिप प्रूफ मैरिज सर्टिफिकेट ही होता है, वही चाहिए होगा।
जी जी जी। वो अगर मैरिज सर्टिफिकेट नहीं है तो फिर उसमें कोई चांस नहीं है?
जी नहीं, आपको बनवाना होगा मैरिज सर्टिफिकेट। मैरिज सर्टिफिकेट बन जाता है किसी भी तहसील पे जाके अपने शादी का कोई प्रमाण देंगे तो वहाँ पे आपका वो शादी का प्रमाण प्रमाण पत्र बना दिया जाएगा।
अच्छा। जी जी जी। और जी जी सर।
जी, और कोई जानकारी?
और सर इसमें अगर मानते हैं कि राज ये आयुष्मान कार्ड में लिस्ट में नाम नहीं है, किसी फैमिली का ही नहीं है, और उसमें अगर हम ऐड करना चाहते हैं तो फिर हम कैसे ऐड कर सकते हैं?
जी। ऐड कराने के लिए आपको दोबारा जनगणना होगी, जनगणना में नाम लिखवाना होगा, जनगणना में नाम लिखा जाएगा, उसके बेस पे लिस्ट बनकर आएगी। लिस्ट में अगर नाम होता है तभी व्यक्ति अपना आयुष्मान कार्ड बनवा सकता है।
जी जी। जी जी। और जो पहले का जो लिस्ट में नाम है पहले से जिसका ऐड है उसका कब ऐड हुआ था?
जी। वो दो हज़ार ग्यारह की सूची जनगणना हुई थी, उसके बेस पे नाम बन के आए थे पहले।
जी, 2011 के।
हाँ जी।
और अगर मानते कि अगर अब ऐड करवाना होगा तो जनगणना होगा तभी ऐड होगा।
हाँ जी, जनगणना का होगा तभी ऐड होगा।
और ऐसे कोई इसका फॉर्म वॉर्म कुछ नहीं अप्लाई करने का?
जी नहीं, फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकते उसका।
दोस्तों यहाँ पे आपने सुन लिया कि अगर आपका Ayushman Bharat योजना के लिस्ट में नाम नहीं है तो दोस्तों अगला जनगणना का आपका इंतजार करना होगा। जनगणना में सबसे पहले अपना नाम को ऐड करवाना होगा, तब जाकर आपका Ayushman Bharat योजना का लाभ ले सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे बतलाया गया है कि अगर आपका नाम है Ayushman Bharat योजना के लिस्ट में और आपके फैमिली का नहीं है तो दोस्तों उस समय जो है कि आप नज़दीक में गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जाकर आप ऐड करवा सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बतला देते हैं कि अगर आपके पास मैरिज सर्टिफिकेट नहीं है और आपके वाइफ के आधार कार्ड में अगर आपका नाम है और आपका नाम Ayushman Bharat योजना के लिस्ट में है तो दोस्तों आप आधार कार्ड और राशन कार्ड के माध्यम से आप ऐड करवा सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल पर नया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को भी प्रेस कर लीजिएगा।